नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूँ पारुल त्यागी। गुड मॉर्निंग इंडिया में खबरों का रुख कर लेते हैं। राज्यसभा ने शीतकालीन सत्र के पहले दिन बड़ी कार्रवाई करते हुए 12 सदस्यों को मौजूदा सत्र की शेष अवधि से निलंबित कर दिया है। आपको बता दें, जिसके विपक्ष ने निंदा की है, वहीं आज सदन की कार्रवाई पर खास नजर भी होगी। उधर सुबह 10 बजे विपक्ष की बैठक में इस पर रणनीति भी बनाई जाएगी। दरअसल माना जा रहा है कि सदस्यों पर हुई कार्रवाई से गुस्साए विपक्षी सांसद आज जमकर हंगामा कर सकते हैं। आपको बता दें कि इन 12 सदस्यों के खिलाफ मानसून सत्र में अनुशासनहीनता फैलाने का आरोप लगाते हुए ये कार्रवाई की गई है। इनमें शिवसेना सांसद प्रियंका चतुर्वेदी, तृणमूल सांसद डोला सेन भी शामिल हैं। वहीं कांग्रेस समेत 14 विपक्षी दलों ने इस कार्रवाई की निंदा की है। उन्होंने कहा है कि सरकार के इस अधिनायकवादी फैसले के खिलाफ आगे की रणनीति तय करने के लिए वो आज बैठक करेंगे। आपको बता दें कि कांग्रेस, समाजवादी पार्टी, शिवसेना समेत अन्य सभी दलों ने संयुक्त बयान जारी कर सांसदों के निलंबन की निंदा की है। उनका कहना है कि पिछले सत्र की दुर्भाग्यपूर्ण घटना को लेकर सांसदों को निलंबित करने के लिए सरकार की ओर से लाया गया प्रस्ताव अप्रत्याशित और राज्यसभा के कामकाज और प्रक्रियाओं से संबंधित नियमों का उल्लंघन है। तो ऐसे में आज एक बार फिर से राज्यसभा में हंगामे के आसार जो हैं लग रहे हैं। आपको बता दें, 12 सदस्यों के निलंबन के बाद विपक्ष की आज ये 10 बजे बड़ी बैठक होने जा रही है। दरअसल मानसून सत्र में कुछ सांसदों ने जिस तरह से विरोध किया था, हंगामा किया था संसद में, उसी पर यह कार्रवाई करते हुए उन 12 सांसदों को निलंबित कर दिया गया है, जिसके बाद आज विपक्ष ने ये बड़ी बैठक बुलाई है। तो आपको बता दें कि आज एक बार फिर से 12 सांसदों के निलंबन के बाद ये बैठक विपक्ष की तरफ से की जाएगी। 10 बजे बैठक बुलाई जाएगी। हालाँकि आज दोनों ही सदनों की कार्रवाई एक बार फिर से शुरू होगी, लोकसभा और राज्यसभा की। आपको बता दें, लोकसभा आज दोपहर 2 बजे तक के लिए स्थगित है और 2 बजे से लोकसभा की कार्रवाई शुरू होगी। हालाँकि राज्यसभा की कार्रवाई पहले से ही शुरू हो जाएगी, लेकिन उससे पहले 12 सदस्यों के निलंबन के बाद आज विपक्ष ने 10 बजे यानी कि अब से कुछ ही देर बाद बड़ी बैठक विपक्ष ने बुलाई है।